आर्पी टेक में आपका स्वागत है आईए दोस्तों दोस्तों काफी ज्यादा मेहनत करते हम आप सभी के लिए खबरे चुन-चुन के लाने में थोड़ा सा आप भी आपका प्यार और सपोर्ट को दिखाते हुए थोड़ा सा मोटिवेट करते हुए इस वीडियो को लाइक कर लीजे और इस वीडियो को पुरा आइंड तक देखते रहे है जिससे टेक्नोजिन इरिटेड सारी इंपोविशन ओं आपके पास सबसे पहले तो आज की टेक्निव शुरू करते है पहली कबर की शुरू आज करते है आईकू से वह आईकू 12 से बहुत ही जल्दी दस तक दे देने वाली है चाइना में यहाँ में ओफिशली लॉंचिंग डेट निकल कर बाहर आ चुके साथ नवेंबर को यह लॉंच होने वाली है चाइन आईकू 12 सेरीज में आप सभी को पता ही है कॉल कॉम स्नैब डगान 8103 चिपसेट की ताकात होने वाली है अब भी मैं काफी ज ही गया है जहां पर कॉल कॉम ने अपनी कॉल कॉम स्नैब डगान 8103 यह जो चिपसेट है जिससे लॉंच कर दिया और ही चिपसेट के साथ अब हर एक स्मार्टफोन मेकर कंपनी अपने स्मार्टफोन को लाना चारिये और कुछ स्मार्टफोन के नाम भी निकल कर बाहर आ च 12 सिरीज है ओपो फाइंड एक सेवन सिरीज है और वीवो एक संदेड प्लस यह सभी स्मार्टफोन में कॉल कॉम स्नैब्डगान 8103 चिपसेट देखने को मिल जाएगी वैसे मैं तो कहता हूँ काफी बयानक टक्कर होने वाले सभी स्मार्टफोन के बीच में वैसे देखते लावा के वह में वावा करना ही पड़ता है वह लावा की बात करते हैं तो लावा अगनी टू जो की काफी पॉप्लेर हुआ स्मार्टफोन जहां पर कम प्राइज में काफी अच्छे तगड़े वाले स्पैक से जाथ इसे लांच गया गया और हमें प्राउडली कहना यह समार्टपोन को चेक आउट कर सकते हो अब यह जो स्मार्टफोन इसकी जो प्राइज ले वहुँ उस्टाइम पर 19,995 पर रखी गई थी हाला कि इसके बाद इसकी प्राइस कुछ 2,995 पर हो गई थी बहुत सारी यूजर्स पर स्मार्टफोन मिला भी नहीं था और काफ यही smartphone में में दो नए color options देखने को मिल जाएगे iron glass एं हिदर glass अगर आप यह smartphone को purchase करने के लिए सोच रहे हो तो यह दोनों इन नए color options को आप जरूर से try कर सकते हो Samsung की बात करते वे Samsung Galaxy Z Flip 5 यह जो smartphone वो जुलाई में launch किया गया था अब यही smartphone में एक नए edition देखने को मिल जा रहा है Samsung Galaxy Z Flip 5 रेट्रो एडिशन और यह रेट्रो एडिशन से में रेट्रो वाइब भी देखने को मिल जाती है और यह जो special edition है वो कहा जा रहे है कुछ limited countries के लिए रहने वाला है स्मार्टपोन होने वाला है जो कि यह स्मार्टपोन में बहुत ही जल्दी देखने को मिलने वाला है क्योंकि यह स्मार्टपोन पर अभी फिलाल स्रीयल प्रोड़क्शन काम शुरू हो चुका है European and European countries में यानि कि launching काफी ज़्यादा नजदीक है अब यह देखते हैं स्मार्टपोन में कितनी ही जल्दी देखने को मिल जाता है इससे किस कीमत पर launch किया जाता है इस बात का इंतिजार Xiaomi की बात करते हैं Xiaomi 14 series हाली में चाइना में लाँच की गई है और यहीं इवेंट में Xiaomi ने अपनी watch S3 को भी लाँच किया था अब यह जो स्मार्ट वाच है जिसका जो global variant है वो कहा जा रहा है बहुत ही जल्दी में देखने को मिल जाएगा और इसी के साथ Redmi watch यह भी आने वाली से जिसका भी फिल्द सिरियल प्रोडुक्शन का काम शुरू हो चुका है European and European countries में यानि कि launching नजदी के और कहा जा रहा है कि Xiaomi 14 series जो globally launch होगी इसी के साथ यहीं इवेंट में Xiaomi watch S3 and Redmi watch को launch किया जाएगा अब देखते क्या होता है मैं तो काफी सथा excited है Xiaomi 14 series को लेकर अब देखत इसे Xiaomi 14 series कितनी ही जल्दी हमें globally देखने को मिल जाती है इस बात का इंतिजा है Qualcomm की बात करते वे Qualcomm Snapdragon X light chipset जो कि specially हमें laptops and PC के लिए देखने को मिल जाती है और यह जो chipset है जिसकी comparison की गई M2 and M2 Pro chipset के साथ इनके gig bet score के साथ जो की काफी ज्यादा higher आया हुआ है वैसे M2 Max chipset से 30% better है पर surprising बात यह है कि M3 lineup की कोई भी यहां पर बात नहीं की गए पर बात तो यह है कि यह जो chipset जिससे कर कम price में launch किया जाता है तो definitely यहां पर Intel खत्रे में मुझे देख रहा है वैसे क्या सोचे आपकी इसके बार में comment में ज़रूर से बताएं ओपो की बात कर देए ओपो स्मार्टपून है का जिसमें में 6.72 एच की एपेचरी प्लस डिस्पे देखने को मिल जाएगी वो भी 90 हेट्स के refresh rate के साथ मिडियाटेक डाइमेंस इटे 6020 चिपसर का समाल देखने को मिल जाएगा 8GB RAM 120 8GB Storage Android 13 आफ दो दो बॉक्स 50 प्लस 2 मेगा पिक्सल डूल रेर कैमेरा सेट अप जबकी 8MP front selfie कैमेरा में देखने को मिल जाएगा 5000 विच की बैटरी और 33 वाट का फार्ट शारिंग सपोर्ट भी होने वाला है यही स्मार्टपून में अब देखते हैं स्मार्टपूनों में कितनी ही जल्दी देखने को मिल जाता है और इसे किस कीमत पर launch किया जात DJI की बात करते बें DJI के और समय बहुत ही जल्दी उनका DJI Pocket 3 देखने को मिल जाएगा क्योंकि यह जो DJI Pocket 3 वह आज चुका है यानि कि समद देखते में DJI Pocket 3 यह जो गिंबल है वो में कितनी ही जल्दी भारत में देखने को मिल जाता है इस बात का इंदिजार है बहुत को ने अपनी कॉलकॉम स्नैब्रेगन एजन 3 चिपसेट लॉंच कर दी तो इस मीडियाटेक कैसे पीछे अटने वाला है फिर मीडियाटेक ने भी अनौस्मेंट कर दिया है उनका बड़ा इवेंट होने वाला है छे नवेंबर को जहां पर वो अपनी सबसे भयानक मी यह जो चिपसेट हैं जिसके हम कंपेजन कर सकते हैं कॉलकॉम स्नैब्रेगन एजन 3 चिपसेट से एवन कहा जा रहे हैं एपल एस सेवंटीन प्रो चिपसेट से भी जी हां शॉकिंग बात सुनने को मिल रहे हैं अब देखते मिडियाटेक के ओर्स में क्या कुछ और नय अन को मिल जाती है इस बात का इंतिजार काम के लिए की बात करते हैं अगर आपको चाहिए एक वायर एयरफोन वह भी कम कीमत में वह थोड़ी बैटरी ब्रैंड की यह जो डील है आपके लिए डेपिनेटली काम की होने वाली बिस आप्रो देखने को मिल जाता है त्री पॉइन के अगर कुछ फीचर के बार में बात करें तो भी टैन अमेंकर में ड्राइवर्स देखने को मिल जाते हैं इन लाइन माइक मिल जाएगा मुल्टी फंक्शन रिमोट कंट्रोल देखने को मिल जाता है त्री पॉइंट फैम और यह आपको डिवाइस के लिए कंपिटेबल र सकते हो उसके जो लेंक आपको निचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी गैमिंग की बात करते हैं अवतार्स फ्रंटायर्स ऑप पैंडोरा वह यह जो गैम है जो कि अल्रेडी प्र जा चुके और यह गैम साथ डिसेंबर को रिलीज होने वाले और यह जो गैम है वो अवत लिए आपकी क्या सोचे इसके बार में कमेंट में जरू से बताईए तो बस आज की टेक नूज यह पर खतम होती है उमिद करता हो पसंद आएगी पसंद आए तो लाइक कीजे चैनल के आप जरू से नए होगे तो सब्सक्राइब कर लीजे कल मिलते आप से दबते के लिए क पॉलेज मैं लिंग से से टेक केर जाहिन वंदे मात्रां